Welcome to Unique Classes of DBG. हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। किसी Samantar shreni का के पीवे क्यूवे तथा आरवे पद क्रमशः ए बी सी है। आरवे पद मतलब पी ए क्यू जो है आपको बी और आरवा जो पद है वो सी है। तो सिद्ध कीजिए कि ये आपको इतना होगा, मतलब ए के मल्टीप्लाई में ये चीज़, बी के मल्टीप्लाई में और सी के मल्टीप्लाई में, ये आपको साबित करना है। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेल्व है, ये Samantar shreni का आपको ये क्वेश्चन है, देख लीजिए इस तरीके से हम इसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यदि आप ये ट्वेल्व से पहले यदि वीडियोज़ नहीं देखे तो आप देख सकते हैं। इस वीडियोज़ का हम लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में क्या करेंगे हम दे देंगे, वहाँ से आप देख लीजिएगा। तो चलिए मैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को क्या करता हूँ, सॉल्व करता हूँ, आप ध्यान से इसे देखें। तो कहता है किसी Samantar shreni के पीवे, तो देखिए मैं आपको क्या करता हूँ, पहले पीवे की बात करता है। तो आपको फार्मूला की बात करें तो टी एन बराबर में A plus N minus one into D, ये चीज़ आप जानते हैं एनवा पद निकालने के लिए। तो यहाँ पर पीवे पद कैसे निकालेंगे, मतलब एन की जगह पे पी डालेंगे, मतलब टी पी आप निकालेंगे तो क्या लिखेंगे यहाँ पर ए, एक चीज़ है तो आपको यहाँ पर A plus N minus one into D, यहाँ पर तो ए पता है, लेकिन आप क्वेश्चन में देखेंगे तो वहाँ पर भी ए बी सी का जिक्र हो चुका है, तो कुछ ना कुछ चेंज करना पड़ेगा। तो इसलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं यहीं पे माना कि, माना कि पहला पद, पहला पद ए है, क्या है ए, कोई दिक्कत मान लिया क्या कि आपको ये सॉरी ए बोल रहे एक्स, एक्स ले लेते हैं, तो एक्स से क्या है कि हमको दोनों में हेर फेर हो जाएगा, मतलब आपको सेम टू सेम हो जाएगा। अभी क्या होगा कि चेंज हो जाएगा, मुश्किल नहीं है। तो अब क्या करेंगे, ए के जगह पर एक्स आ जाएगा, असमान ये पदांतर जो होगा वो डी ही रहेगा, ओके, उसको डी ही लेंगे। तो यहाँ पर आपको N minus one into D. Question में आप देखेंगे तो कहता है क्या कि पीवे पद जो है ना क्रमशः ए से ए बराबर है, मतलब ये आपको क्या होगा ए के बराबर है, मतलब आप इसे ऐसा भी लिख सकते हैं अथवा ए बराबर में x plus N minus one into का डी, ठीक है, इसे समीकरण एक मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। अब देखिए अब यहां से हम क्या करते हैं, टी क्यू निकाल लेते हैं, पुनः अब इसमें हम चलते हैं, टी क्यू निकालिएगा, ए के जगह पर x plus Q minus one into D, ठीक है, यहाँ पर क्यू, अच्छा पी निकाल लेते तो यहाँ पर पी माइनस वन ना, बिल्कुल ये आपको पी माइनस वन होगा, ठीक है, क्या लिखेंगे इसको पी माइनस वन, अब इसको पी माइनस वन लिखिए, पी माइनस वन, तो आपको ये हो चुका है। यहां से आपको देखिए ये टी क्यू निकल चुका है, या फिर आप टी क्यू जो बराबर है ना वो बोलता आपको बी के बराबर है, क्वेश्चन जैसा कह रहा हूं वैसा ही कर रहा हूं, एक्स प्लस में Q minus one into D.
इसे इक्वेशन टू मान लिया अपन। अब देखिए ये इक्वेशन टू हो चुका है, दिक्कत नहीं होगा। फिर आपको जो है पुनः आप चलिएगा तो वो अब हम आर के लिए चलते हैं। टी आर बराबर में ए एस, ए नहीं, ए के जगह पर आपको क्या ले लेना है, वो एक्स, क्या चीज़, एक्स, तो x plus R minus one into D. Okay, अब देखिए टी आर लिखा हुआ है ना, टी आर ये सी के बराबर, सी बराबर में x plus R minus one into D. आप इसे इक्वेशन तीन ले लीजिए। आप प्रूफ में देखिए, प्रूफ में देखिएगा ना तो ए के गुना में क्यू माइनस आर है और बी के गुना में जो है ना आपको आर माइनस पी है, और आपको देखिएगा सी के जो गुना में है, सी के गुना में वो है पी माइनस क्यू। आप देखिए ये ए है ना, ए के गुना में हमने क्या किया, अब जो करेंगे क्यू माइनस आर से गुना कर देंगे साबित करने के लिए। बी के गुना में क्या है, आर माइनस पी, तो आर माइनस पी से बी में गुना कर देंगे। ये आपको सी है, सी के गुना में क्या है, पी माइनस क्यू है, तो हम इसके क्या करेंगे, पी माइनस क्यू से गुना कर देंगे। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा समीकरण एक में, समीकरण एक में देखिए क्यू माइनस आर से गुना करेंगे तभी तो यहाँ पर ए के गुना में क्यू माइनस आर आएगा। चलिए और, और समीकरण एक में और दो में जो गुना करेंगे वो देखिए आर माइनस पी से गुना कर देंगे, आर माइनस पी से। एंड आप तीन में जो गुना करेंगे, एंड मतलब और लिखा हुआ, तीन में आपको जो है पी माइनस क्यू से गुना कर देंगे, तो पी माइनस क्यू से गुना करने पर लिख देते हैं, गुना, गुना करने पर, ठीक है, गुना करने पर। अब देखिए ये चीज, अब आपको यहां तक ये पहुंच चुके हैं हम लोग। अब इसमें गुना कर दीजिए, ए में कितना से गुना करेंगे, क्यू माइनस आर से, तो देखिए ए गुने में यहां से लिखते हैं, ए गुने में क्यू माइनस आर, और बी के गुना में जो होगा देखिए आर माइनस एक बराबर की इस वाले को एक साथ लिखते हैं, ठीक है, ताकि आपको एक साथ इधर हो जाए, आर माइनस पी गुना करके हम क्या कर रहे हैं, जोड़ने पर, आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं गुना कर जोड़ने पर, और यहाँ पर प्लस सी, सी के जो गुना में है वो कितना है, पी माइनस क्यू, लीजिए बराबर की इस साइड वाले को एक साथ लिख दिया। अब बराबर के उस पार चलते ये वाले की ओर, इसमें कितना से गुना करना है, तो आप देखिए आपको क्यू माइनस आर से ना, तो एक्स, एक्स गुने एक्स गुने क्यू माइनस आर, यहां तक ठीक है, प्लस ओ ओ ओ ये क्यू माइनस डी भी है ना, plus plus Q minus one into Q minus R into D, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगा। अब मैं बता दूं इसमें फिर से आपको काम करना, प्लस हम नीचे लिख देते हैं यहाँ पे प्लस, इस वाले में आप गुना करना आपको कितना से, आर माइनस पी से। देखो देखिए हम इज्जत के साथ इसमें गुना करने वाला हूँ, एक्स गुने R minus P plus R minus P, अच्छा ये चीज़ें आर माइनस पी है, आर माइनस पी है, और ये क्यू माइनस वन है ना, हाँ क्यू माइनस वन into D. अब देखिए अब हम इसमें क्या करते हैं, फिर से आपको देखिए यहाँ पे हम नीचे यहाँ पे नहीं लिख रहे क्योंकि देखिए आपको तीनों पद हम आपको दिखा देते हैं, ये सब जोर में लिखा हुआ वो भी एक ही लाइन में, ओके। तो स्पेस आपके कॉपी पर भी इतना नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको देखिए p माइनस क्यू से इसमें गुना करेंगे x के साथ, p minus Q plus p minus Q R minus one into D. यहाँ तक कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ये चीज़ है, ये चीज़ सेम रहेगा, इसलिए हम यहाँ पे क्या देते हैं, बराबर देते हैं। ये चीज़ सेम, ये इसमें आप गुना करिए, एक एक चीज़ है, एक्स वाले को एक साथ कर लीजिए, यहाँ पर भी एक्स है, यहाँ पर भी एक्स है, यहाँ पर भी एक्स है, तीनों में एक्स है ना, दिख रहा है ना तीनों में एक्स, एक्स कॉमन ले लीजिए। तो ये Q minus R plus R minus P, ये वाला, ये वाला प्लस पी माइनस क्यू, कोई मुश्किल नहीं होना चाहिए, ओके। और देखिए हमने ये चीज़ आपको कर लिया एक्स वाले के साथ। अब देखिए यहाँ पर भी डी, यहाँ पर भी डी, इसमें भी डी है, इन तीनों में डी कॉमन ले लीजिए। अब डी वाला ले लिया, इसमें आपको ध्यान से आप थोड़ा सा देखेंगे तो आपको क्या दिखेगा कि ये q माइनस वन है। आप एक्चुअली में पहला वाला यदि आप पद देखते, देखिए पहला वाला देखिए ये p माइनस वन था और यहाँ पर q माइनस वन लिखा गया, मतलब छोटा सा एरर हो चुका है। मैं इसे क्या करूँगा, अरेंज कर देता हूँ। क्या करता हूँ, अरेंज। देखिए इसको हमने मिटा दिया और देखिए अब आपको देखिए क्या लिखना है यहाँ पर, ये p माइनस वन था, p माइनस वन में अपन गुना किया किससे, q माइनस आर से, मतलब यहाँ पर अपन क्या लिखेगा, q minus p minus one है ना ये वाला पद, और इसमें हम गुना कर रहे थे किसके साथ, आपको पहला वाला में, पहला वाला में किससे गुना कर रहे थे, q माइनस आर से, तो हम यहाँ पर क्या लिख लेंगे, q माइनस का आर। यहाँ तक कोई मुश्किल नहीं होगा, ओके। Q माइनस आर आ जाएगा ना, हाँ। तो देखिए अब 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 इसमें गुना करिए, ये पी क्यू बनेगा, ठीक है, ये पी आर बनेगा माइनस का, लेकिन ये आपको माइनस क्यू बन जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस का आर बनेगा। इस वाले को गुना कर, ये डी वाला को नहीं, ये है, ये आपको प्लस का आर पी बनेगा, इसको गुना करिएगा तो ये माइनस आर पी तो हो चुका है, ये इससे गुना किया, सॉरी आर क्यू बनेगा, ये R Q, R Q, R Q लिखिए इसको, इसको हम मिटा देते, ठीक है, आर क्यू अच्छा नहीं दिख रहा है, देखिए हो चुका है आर क्यू, और यहाँ पर ये माइनस का आर, ये पल, ये भी माइनस का पी क्यू, ये माइनस का प्लस का पी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, इस वाले में गुना करिए, प्लस का पी आर, ये माइनस का पी और ये माइनस का क्यू आर, ये प्लस का क्यू अब देखिए मैं ब्रैकेट में डाल दिया ना इसको, देखिए P Q P Q cancel हो गया, Q P R P R भी कैंसिल हो गया, ये P P cancel, Q R Q R, Q R कहाँ है यहाँ पर, R Q Q R same to same, Q और क्यू से कैंसिल, are से आर कैंसिल, ये पूरा जीरो हो चुका है। इसमें देखिए ये P P cancel, Q Q cancel, R R cancel, मतलब ये भी जीरो, एक्स गुने का जीरो प्लस डी गुने का जीरो, इसका मतलब ये भी जीरो ये भी जीरो, जीरो प्लस जीरो मतलब जीरो। ये देखिए ये प्रूफ हो चुका है, इतना बराबर जीरो आ चुका है। इसका क्या मतलब है, ये आपको सिद्ध हुआ। क्या हुआ, सिद्ध हुआ। देखिए सिद्ध हो चुका है ना। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व था। देखिए मैं आपको आगे बता दूं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हम थर्टीन की बात कर लेते हैं। इस तरीके से Samantar shreni में तीन संख्याओं का योगफल तीस है। कितना है, तीस है। तीन संख्याओं का योगफल और उनका गुणनफल सात सौ पचास है। देखिए तीन संख्याओं का योगफल तीस है और उसका गुणनफल आपको क्या है, सात सौ पचास। तो आपको कैसे इसे हम क्या करें, आपको सॉल्व करें। सबसे पहली बात, आपको तीन संख्या आपको कौन लेना है, चार संख्या के लिए सभी आपके स्क्रीन पर दिखता होगा, वो चीज़ का आपको इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ पर लिख लें, तीन संख्या के लिए क्या लिखते हैं, माना कि, देखिए माना कि तीन संख्या जो है, तीन संख्या, तीन संख्या जो मान लिया वो alpha minus beta, alpha alpha plus beta. ये कहाँ से लिखा आपको पता है ना, बिल्कुल। तो आपको यहाँ पर क्या करना, तीन संख्या बोले तो ये लेना है, ओके। तो अब देखिए मैं आपको क्या करता हूँ, क्वेश्चन पढ़ूंगा। अब मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा फिर इसे सॉल्व करूंगा। देखिए क्वेश्चन कहता है Samantar shreni की तीन संख्याओं का योग। चूंकि प्रश्न से आप आइएगा ना तो प्रश्न कहता है कि तीन संख्याओं का योग, क्वेश्चन कहा हमें अपने मर्जी से नहीं, तीन संख्याओं का योग। देखिए कितना बोल रहा है इसका योग, बताइए योग कितना बोल रहा है। तो तीन संख्याओं का योग आपको तीस है, पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या, इन तीनों को जोड़ दीजिए तो आपको कितना हो जाएगा, alpha minus beta, alpha alpha plus beta. योग आपको दे चुका है, कितना दे चुका था, थर्टी दे चुका था, अपन भी थर्टी लिख दिया, ओके। अब अब तक मुश्किल नहीं है। अब देखिए ये B B cancel, B B cancel, alpha alpha alpha, तीन अल्फा, तीन अल्फा बराबर का तीस, मतलब तीन दाही के तीस, अल्फा का मान दस हो चुका है, ठीक है। ये आपको अल्फा का मान दस हो चुका है ना, बिल्कुल दस हो चुका है। और आपको प्रश्न क्या कहता है उसे हम देखते फिर सॉल्व करते हैं। फिर कहता है और उस उनका गुणनफल सात सौ पचास है। क्या बोल रहा है आपको गुणनफल, चूंकि आप फिर से प्रश्न में आ जाए, मतलब अब दोबारा, मतलब दोबारा, मतलब पुनः पुनः प्रश्न से आ जाए तो फिर कहता आपको क्वेश्चन कहता है कि ये तीन संख्याओं का जो होगा ना गुणनफल, चूंकि आप गुणनफल यहाँ पर लिखेंगे, गुणनफल, गुणनफल कितना दे चुका है गुणनफल आप देखिए तो गुणनफल आपको दे चुका है सात सौ पचास। गुणनफल मतलब इस तीनों को गुना करके लिखना, अल्फा माइनस बीटा इंटू का alpha plus alpha plus beta, और देखिए ओ सॉरी प्लस नहीं दोस्तों, प्लस नहीं यहाँ पर।
इसको इनटू में लिखना है। और अल्फ़ा माइनस बीटा, और यहाँ पर आपको क्या था, अल्फ़ा माइनस बीटा, और यहाँ पर भी अल्फ़ा माइनस पर अल्फ़ा प्लस बीटा था, सॉरी, और बराबर का 750। ये alpha plus beta alpha minus beta मतलब A minus B A plus B, A square A square minus का बी स्क्वायर लिखेंगे। कितना लिखेंगे, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। देखिए अल्फ़ा का स्क्वायर लिखेंगे, बीटा का स्क्वायर लिखेंगे, इंटू अल्फ़ा बराबर का आपको 750 डालिए। यहाँ तक मुश्किल नहीं होगा। तो देखिए ये अल्फ़ा स्क्वायर बीटा स्क्वायर अपन निकाल लिया और इंटू का अल्फ़ा बराबर में आपको ये चीज़ है। और आपको यहाँ पर क्या करना, अल्फ़ा का मान, चूंकि हमको अल्फ़ा का मान पता है, कितना मालूम है, अल्फ़ा का मान 10 मालूम है, ठीक है, अल्फ़ा का मान 10। देखिए यहाँ पर हम अल्फ़ा की जगह पर 10 का स्क्वायर, बीटा का, अच्छा बीटा का तो मान ही मालूम नहीं है तो बीटा स्क्वायर वैसा ही रहने दीजिए, और यहाँ पर जो है आपको अल्फ़ा, यहाँ पर भी आपको 10 बराबर का 750। ये जीरो से जीरो कर कैंसिल कर सकते हैं ना, कर दीजिए। तो आपको यहाँ पर 10 का स्क्वायर 100 माइनस का बीटा स्क्वायर बराबर का 75, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर दिखा दूं, देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, तो यह 100 माइनस बीटा स्क्वायर है ना, हाँ बिल्कुल 100 माइनस बीटा स्क्वायर है। तो आप इसके साथ ऐसा कर दीजिए, ये माइनस बीटा स्क्वायर को रहने दीजिए और यहाँ पर से 75, और इस चीज़ को आप उठा के उधर ले जाते तो माइनस का 100, तो मतलब आपको माइनस बीटा स्क्वायर और ये 75 में से मतलब 100 मतलब कितना 25 माइनस का, माइनस से माइनस कैंसिल, बीटा स्क्वायर बराबर मतलब 25, तो अंदर रूट 25 नहीं लिख सकते क्या, स्क्वायर है तो रूट चढ़ जाएगा, मतलब आपको 5, बीटा का मान 5 आ चुका है और अल्फा का मान 10 आ चुका है। चूँकि आपको बोल रहा था तीन संख्या निकालने के लिए, क्वेश्चन में देखिएगा तीन संख्या, संख्या को प्राप्त कीजिए, संख्या, और तीन संख्या हमारे पास ये है, चूँकि संख्या आप लिखेंगे यहाँ से, संख्या क्या चीज़, संख्या क्या लिखेंगे, पहली संख्या अल्फा माइनस बीटा, ठीक है, दूसरा आपको अल्फा प्लस बीटा, सॉरी दूसरा अल्फा था, तो अल्फा माइनस बीटा, अल्फा का मान 10 माइनस का 5 मतलब 5 आंसर, अल्फा का मान कितना 10 है तो 10 आंसर, अल्फा प्लस बीटा तो 10 प्लस का 5 मतलब 15, ठीक है। सबसे बड़ी संख्या, उससे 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 छोटी और सबसे छोटी संख्या। करते हैं पहले क्या कहते हैं, Samantar shreni में तीन पदों का योगफल। चूंकि आप मान लीजिए, माना कि माना कि जो तीन पद जो है, तीन पद, तीन पद क्या लेना है, पहला अल्फा माइनस बीटा लेना, दूसरा अल्फा, तीसरा अल्फा प्लस बीटा ले लेना। तीन पदों का योगफल, चूंकि तीन पदों का तीन पदों का योगफल आपको बोल रहा है तो आप क्या लिखेंगे यहाँ से, तीन पदों का योगफल 21 है तो अपन लिख दिया 21। तो अपन यहाँ पर क्या करेगा, alpha minus beta, alpha, alpha plus beta तीनों को लिखेंगे, तीन पदों का योगफल बराबर का 21। यहाँ बीटा बीटा कैंसिल, मतलब थ्री अल्फा बराबर इक्कीस, एक अल्फा दो अल्फा तीन अल्फा, तीन अल्फा बराबर 21, मतलब अल्फा बराबर 21 बट्टा में तीन, तीन सत्ते इक्कीस, मतलब अल्फा का मान आपको सात निकल चुका है, ये निकल चुका है। अब चलते हैं फिर प्रश्न पढ़ते हैं। प्रथम और तृतीय पदों का गुणनफल द्वितीय पदों द्वितीय पद से छह अधिक है। तो देखिए आपको यहाँ पर इस तरीके से ये क्वेश्चन कह चुका है, प्रथम और द्वितीय बोला ना, तो इसमें आपको टेंशन नहीं लेना। सबसे पहले क्वेश्चन को रिलैक्स मोड में क्या करना, आपको पढ़ना है। तो देखिए मैं आपको क्या करता हूँ, क्वेश्चन आपको पढ़ता हूँ। तो Samantar shreni के तीन पदों का योगफल एक ट्वेंटी वन है, प्रथम और तृतीय पद। तो आप फिर प्रश्न से पढ़ते हैं, प्रश्न से आप दोबारा पुनः पढ़ते हैं तो ये कहता प्रथम, प्रथम कितना है, अल्फा माइनस बीटा, मतलब अल्फा माइनस बीटा प्रथम। ओके, बोला जाता प्रथम जो है आपको तृतीय पदों का, प्रथम जो है आपको तृतीय पदों का गुणनफल। तो तृतीय पद क्या हमारे पास, तृतीय पद अल्फा प्लस बीटा है, ठीक है, अल्फा प्लस बीटा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर डाल दीजिए, यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा, और जो दूसरा पद होगा उससे ये आपको छः अधिक है। दूसरा पद क्या था हमारे पास, अल्फा था, इससे क्या आपको ये छः अधिक है। अपन ऐसा ही किया। अब देखिए यहाँ पर इसे क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। जहाँ तक सॉल्व करने की बात है तो वैसा ही सॉल्व करेंगे जैसे सभी को सॉल्व करते आए हैं। तो यहाँ पर alpha minus beta alpha plus beta, मतलब अल्फा स्क्वायर माइनस का बीटा स्क्वायर बराबर का अल्फा प्लस छः। देखिए आप जानते हैं, चूंकि अल्फा बराबर सात जानते हैं, आप ये चीज़ जानते हैं, क्या करेंगे यहाँ पर अल्फा के जगह पर अपन सात डाल देंगे। तो यहाँ पर सात रखिए, तो सात का स्क्वायर मतलब उनचास माइनस बीटा स्क्वायर प्लस का सात प्लस का छः। अब देखिए यहाँ तक आप पहुँच चुके हैं। आगे आपको यहाँ का क्या करना, माइनस प्लस का उनचास माइनस बीटा स्क्वायर सात छः तेरह। अच्छा ये बराबर लिखा हुआ था, ये बराबर का, और ये सात छः तेरह माइनस बीटा स्क्वायर, ये तेरह माइनस का उनचास, क्या लिखेंगे आप, तेरह माइनस का उनचास, हाँ घटाएंगे, माइनस बीटा स्क्वायर उनचास, नौ में से तीन गया तो छः, और ये चार में से एक गया तो तीन, छत्तीस, माइनस का माइनस माइनस कैंसिल, मतलब आपको बीटा स्क्वायर बराबर ये छत्तीस आ चुका है, बीटा का मान जो आ जाएगा आपको छः आ जाएगा। क्या यहाँ से आपको निकल कर आया छः। तो देखिए यहाँ पर आपको दो कंडीशन, प्लस माइनस छः आएगा, लेकिन हम टेक करेंगे प्लस वाले को ही। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम संख्या की बात करेंगे यहाँ पर, तो संख्या, संख्या में क्या है, पहला है अल्फा माइनस बीटा, दूसरा अल्फा, तीसरा अल्फा प्लस बीटा, राइट। तीनों संख्या को अपन निकालेंगे। अल्फा माइनस बीटा, अल्फा का मान देखिए कितना, अल्फा का मान सात, यहाँ पर क्या करिए सात रख दीजिए, माइनस बीटा, बीटा की जगह पर छः मतलब वन हो चुका है। अल्फा, अल्फा का मान देखिए यहाँ पर सात है तो सात, अल्फा प्लस बीटा मतलब सात प्लस का छः मतलब तेरह, एक सात तेरह, ये क्या हो चुका है, इसका आपको सॉल्यूशन हो चुका है, ठीक है। देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर चौदह को सॉल्व करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें वैसे आपकी स्क्रीन पर दिखता होगा। तो यहाँ देखिए ये क्या है हमारे लिए और क्यों ज़रूरी है, ये हमारे पास देखिए तीन संख्या के लिए अपन ये वाला लेते हैं, चार संख्या हो जाए तो ये लेते हैं, ठीक है।
Samantar shreni की पांच संख्या, लगभग यहाँ पर चार संख्या की बात हो रही है, तो चार संख्या तक ये वाला चलेगा, कोई दिक्कत। चौदह को सॉल्व करने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। ओके, तो चलिए मैं आपको क्या करता हूँ, क्वेश्चन नंबर चौदह सॉल्व करता हूँ। तो देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर चौदह जो है, देखिए किस तरीके से है, चौदह का ये फर्स्ट है। तो आपको यहाँ पर ये चौदह का फर्स्ट में क्या कहता है वो देखते हैं। Samantar shreni में चार पूर्ण संख्याओं का योगफल चौबीस है, ठीक है, चार पूर्ण संख्याओं का योगफल चौबीस दे चुका है। पूर्ण संख्या क्या लेना है, माना कि चार पूर्ण जो संख्या है, चार पूर्ण संख्या, उसमें आपको ले लेना है। पहली संख्या आपको क्या लेना है बताइए तो, पहली संख्या अल्फा माइनस थ्री बीटा, ठीक है, अल्फा प्लस बीटा, और यहाँ पर आपको लेना है सॉरी अल्फा माइनस बीटा लेना है दूसरी संख्या, alpha plus beta, alpha plus three beta, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए ये चार संख्या अपन ले लिया, प्रश्न क्या कहता उसे पढ़ेंगे फिर सॉल्व करेंगे। तो प्रश्न से संख्याओं का योगफल, चूंकि योगफल योगफल कितना दे चुका है, चौबीस दे चुका है, अपन इन सभी को जोड़ कर लिख देगा alpha minus three beta, alpha minus beta, alpha plus beta, alpha plus three beta. एक चीज़ है, आपको यदि सबसे बड़ी संख्या पूछे तो कौन होगा, ये वाली संख्या होगी, बिल्कुल आप भी जानते हैं ये, उसके बाद तब उसके बाद तो इस तरीके से अपन क्या करना है, उसके बाद ये होगा, ये तो थ्री से गुना तो और छोटा हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अल्फा माइनस थ्री बीटा, यहाँ पर देखिए ये तीन बीटा और ये बीटा कैंसिल, ये बीटा ये beta cancel, alpha alpha alpha, three alpha बराबर चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, अल्फा का मान आठ हो चुका है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, फिर क्वेश्चन पढ़ते, पुनः पुनः क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन पुनः पढ़िए। उनका गुणनफल 945, गुणनफल मतलब इन सबको गुना करके लिखना है, alpha minus three beta, alpha into alpha minus beta, alpha plus beta, alpha plus three beta, इन सभी का जो गुणनफल है वो कितना है आपको देख लीजिए 945, 945। और देखिए यहाँ पर बीटा मुश्किल नहीं है, आपको अल्फा का मान पहले पता कर लीजिए कितना था, आठ था। आपको क्या करना है यहाँ पर, आपको अल्फा का मान आठ आपको क्या करना है, पुट कर देना है, ठीक है। तो ओ, ये तो चार होगा ना, एक अल्फा, दो अल्फा, तीन अल्फा, चार अल्फा, चार छः चौबीस, छः लिखेंगे यहाँ पर, अल्फा का मान छः हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना, अल्फा का मान छः करके आपको पुट करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले ये देखिए, ये ए प्लस बी, ये ए माइनस बी, मतलब अल्फा स्क्वायर माइनस तीन तिया नौ बीटा स्क्वायर, ये तो आपको कर ही लेना चाहिए यहीं पर। Alpha minus beta, alpha plus beta, मतलब अल्फा स्क्वायर माइनस का beta square, A plus B A minus B वाला फार्मूला और यहाँ पर अल्फा का मान चूंकि हमें पता है छः, तो क्यों ना अब इस छः को हम इसमें करें क्या, पुट। तो देखिए मैं इसमें छः में क्या करता हूँ, छः को इसमें पुट कर देता हूँ। तो आपको क्या करना, पुट करना है। तो ये छः का स्क्वायर माइनस नौ बीटा का स्क्वायर, हाँ इस तरीके से छः का स्क्वायर माइनस बीटा का स्क्वायर बराबर नौ सौ पैंतालीस। अब देखिए छत्तीस, ये छत्तीस हो जाएगा, ये माइनस नौ बीटा का स्क्वायर और यहाँ पर ये छत्तीस माइनस का बीटा स्क्वायर बराबर का नौ सौ पैंतालीस। आगे हमें क्या रिजल्टेंट मिलेगा, आगे आपको रिजल्टेंट मिलेगा ये छत्तीस को आप छत्तीस से यदि गुना करेंगे तो कितना होगा, बारह सौ छियानवे होगा। कितना होगा, बारह सौ छियानवे। ये छत्तीस बीटा का स्क्वायर और यहाँ पर ये नौ को फिर आप छत्तीस से यदि गुना करते तो कितना होता, तो छत्तीस नामा तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस बीटा स्क्वायर और ये नौ बीटा मतलब प्लस का नौ बीटा का पावर चार बराबर का नौ सौ पैंतालीस। यहाँ तक ठीक है। अब देखिए अब आपको छोटा छोटा कैलकुलेशन करना है। ये न, ये तीन सौ चौबीस छत्तीस तो बारह सौ छियानवे आपके पास रहेगा, तो बारह सौ छियानवे को इधर भेज देते, ठीक है। तो ये आपको तीन सौ साठ, तीन सौ साठ हो जाएगा, जोड़ देंगे तो तीन सौ साठ बीटा स्क्वायर प्लस नौ बीटा का पावर चार और ये नौ सौ पैंतालीस और माइनस का बारह सौ छियानवे। अब आपको क्या कर लेना है, यहाँ पर आपको ये नौ सौ पैंतालीस है, अब आपको क्या करना है, इसमें नौ बीटा का पावर चार माइनस का तीन सौ साठ बीटा स्क्वायर, अच्छा ये चीज़ें इसको घटाएंगे तो कितना होगा, आप इसको घटाएंगे तो ये तीन सौ इक्यावन होगा। कितना हो जाएगा, तीन सौ इक्यावन माइनस का इधर आएगा तो आपको प्लस का तीन सौ इक्यावन बराबर का जीरो। यहाँ तक आपको कोई मुश्किल नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे हम इसमें क्या कर लें, आगे ये नौ बीटा का पावर चार है, आप इसमें दो चीज़ कर सकते हैं, इसको आप डिवाइड करके आप हटा भी सकते हैं नौ को, नहीं ये ये कट जाएगा क्या, ये भी कट कट ही जाना चाहिए, बिल्कुल कट जाना चाहिए। तो मैं आपको इसमें क्या करता हूँ, नौ से भाग लगा देता हूँ, नौ से भाग देने पर, भाग देने पर तो यहाँ पर से नौ से भाग दीजिएगा ना इसमें, तो ये आपका खत्म हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये आप हमको ये बताइए, बीटा का पावर चार है ना, मतलब ये आपको नौ खत्म, बीटा का पावर चार, ये नौ चौकी छत्तीस, और ये ये आपको कितना होगा, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, बिल्कुल नौ तिया सत्ताईस, और यहाँ पर आपको हो चुका पैंतीस, तो आपको ये कितना हो जाएगा, आपको उनचालीस, उनचालीस हो जाएगा ना, बिल्कुल हाँ उनचालीस। और ये आपको ये बीटा स्क्वायर था, बीटा स्क्वायर बराबर का जीरो, तो आपको हो चुका है यहाँ पर। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, बीटा का पावर चार है, इसे आप कैसे सॉल्व करें, तो अपन इसे लिख सकते हैं बीटा का स्क्वायर, नहीं नहीं पहले ये बीटा का पावर चार है, इसको तो बीटा स्क्वायर बनाना पड़ेगा। चलिए हम यहाँ से मान लेते हैं कि, कि ये जो बीटा स्क्वायर है उसको मान लेते, क्या क्या मान ले बताइए, मान लेते बी पी क्यू कुछ मान लेते। चलिए मान लिया अपन क्या है, ये पी है, बीटा स्क्वायर बराबर पी है, मतलब बीटा का पावर चार को आप क्या लिख सकते हैं, पी का स्क्वायर माइनस चालीस पी और प्लस का उनचालीस बराबर में जीरो। अब देखिए अब इसको तोड़ना आसान है, लेकिन आप बीटा के पावर चार की जगह पर कितना पी स्क्वायर, कैसे, तो आप देखिए बीटा का पावर चार है, इसका ये मतलब है कि आप बीटा स्क्वायर का स्क्वायर है ये, इसके जगह पर पी आ गया तो मतलब पी का स्क्वायर, यहां पर डायरेक्ट बी स्क्वायर है, बीटा स्क्वायर है, मतलब डायरेक्ट पी आ चुका है, ठीक है। अब देखिए आपको यहां पर इसको तोड़ दीजिए फैक्टर, इसको लिख सकते हैं पी का स्क्वायर माइनस उनचालीस पी और माइनस पी और उनचालीस इकचालीस बिल्कुल, और उनचालीस इक्वल टू में जीरो। यहां से p आसानी से आप कॉमन ले सकते हैं, तो ये p माइनस थर्टी नाइन और यहां से माइनस वन कॉमन लीजिएगा तो p माइनस का थर्टी नाइन। अब देखिए ये बराबर जीरो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एक बार तो आप p minus one equal to में जीरो होगा, दूसरा p माइनस उनचालीस बराबर में जीरो होगा। यहां तक आपको क्या है, दो कंडीशन लागू होगा, ठीक है बिल्कुल। अब देखिए यहां से हम आगे इसमें क्या कर सकते हैं आप बोलिए, तो ये p माइनस वन बराबर में जीरो कर दीजिएगा तो p का मान क्या हो जाएगा आपको वन हो जाएगा, और यहां पर p माइनस उनचालीस बराबर में आप जीरो करिएगा तो p का मान आपको हो जाएगा उनचालीस। देखिए आपको क्वेश्चन में कह रहा था कि चार पूर्ण संख्या की बात कर रहा था, क्या बात कर रहा था, चार पूर्ण, ओके। अच्छा एक चीज है, यहां से आपने p कॉमन लिया, p माइनस उनचालीस, और यहां पर आपको आ चुका है p का मान आपको कितना हो चुका है, उनचालीस हो चुका है। तो आप हमें ये बताइए कि सबसे पहली बात p का मान था क्या हमारे पास, p का मान क्या है, ये p में आया ना, तो आप हमें बताइए p के जगह पर आप कितना डाल सकते हैं। देखिए ना मैं आपको बता दूं, आपने मान लिया था p के जगह पर बीटा स्क्वायर, ये मेरे द्वारा माना गया है, मतलब इसे आप बीटा स्क्वायर में कन्वर्ट कर दीजिए, p के जगह पर बीटा स्क्वायर, बीटा स्क्वायर बराबर का वन, तो बीटा का मान कितना हो चुका है आपको इधर से वन हो चुका है। यदि इसकी बात कर ले बीटा का मान, तो आपको यहाँ पर देखिए नेगेटिव भी होगा, प्लस माइनस भी होगा, लेकिन हम लोग पॉजिटिव भी लेकर चलेंगे। यहाँ पर देखिए आपको इस वाले में बीटा स्क्वायर बराबर आपको उनचालीस, ये देखिए ये चीज आपको जो है बीटा का मान आ जाएगा अंदर रूट उनचालीस, ये भी प्लस माइनस होगा, मुश्किल नहीं है। देखिए ये चार पूर्ण संख्या की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, चार पूर्ण संख्या। क्या बीटा स्क्वायर आपको बीटा मतलब आपको आ सकता है, ये नहीं आ सकता, तो आप इसे क्या लिख सकते हैं, आ, बीटा अंदर रूट उनचालीस आप लिख दीजिए, ये संभव नहीं है, ओके, मतलब ये नहीं होगा, मतलब इसी को लेकर हम लोग क्या करेंगे, चलेंगे, बीटा का मान वन लेकर चलेंगे। यदि आप बीटा का मान वन लेकर चलते हैं ना, तो आप क्या करिएगा, आप आपको जो है ये बीटा का मान तो वन हो ही चुका। अब हम क्वेश्चन में क्वेश्चन में चलते हैं। क्या था, संख्या, संख्या पूछ रहा था, तो पहला संख्या हमारे पास क्या था, अल्फा माइनस का थ्री बीटा, ठीक है, तो पहली बात बताइए अल्फा का मान हमारे पास कितना है, हमें तो अल्फा का मान मालूम होगा, तो अल्फा का मान पहले निकाले होंगे। तो देखिए अल्फा का मान छः निकाल चुके हैं, है ना, ये छः, तो मैं अल्फा की जगह पर छः डाल दूं, तो देखिए मैं आपको अल्फा की जगह पर छः डाल दूंगा, छः माइनस तीन, बीटा की जगह पर वन डाल देंगे, वन लेकर चल रहे ओके, बीटा का मान वन लेकर, तो छः माइनस तीन कितना हो गया, ये आपको तीन हो चुका है। दूसरा आपको था अल्फा माइनस तो बी थ्री बीटा, एक अल्फा माइनस का बीटा, अल्फा की जगह पर छः माइनस वन मतलब पाँच, एक आपको अल्फा प्लस बीटा था, ये चारों आपको रख दे रहा है, छः प्लस वन बराबर का सात, एक आपको था अल्फा प्लस का तीन बीटा, तीन बीटा, इसमें क्या हो चुका है छः प्लस का तीन बराबर का आपको नौ। देखिए तो सबसे बड़ी वाली संख्या वाला ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, सबसे छोटी संख्या कौन वाली है ये, उसके बाद ये छोटा, फिर उसके ये ये, तो हमसे कोई बड़ी संख्या की बात कर ले तो ये समझ आएंगे, उसके छोटी वाली ये, सबसे छोटी वाली ये समझेंगे, चार अंक में मतलब चार संख्या वाली में, तो ये आपको हो चुका है। चलिए मैं आपको क्वेश्चन नंबर इसका आगे सॉल्व करता हूँ। देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर चौदह का ये दूसरा है, क्या कहता है आपको ये कि आपको Samantar shreni की चार लगातार संख्या ज्ञात कीजिए जिनका योगफल पचास है तथा उनमें महत्तम लघुत्तम का चार गुना है। सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, देखिए सॉल्व करेंगे, तो किस तरीके से सॉल्व करें ये पहले सोचने की बात है, ठीक है। पहले तो हम इसका लिख देते हैं यहाँ पर solution, माना कि, मान लेते हैं, माना कि चार लगातार संख्या की बात कर रहे हैं, माना कि चार लगातार संख्या, चार लगातार संख्या, माना कि चार लगातार संख्या जो है, पहली संख्या आपको अल्फा माइनस थ्री बीटा, दूसरी, दूसरी अल्फा माइनस बीटा, फिर अल्फा प्लस बीटा, फिर अल्फा प्लस थ्री बीटा, एक दो तीन चार लगातार संख्या। प्रश्न कहता है, प्रश्न से क्वेश्चन कहता है आपको कि योगफल जो है ना, योगफल, योगफल कितना है पचास है, मतलब इन सबको जोड़कर, तो मैं क्या करूंगा यहां से योगफल लिख दूंगा alpha minus three beta, alpha minus beta, alpha plus beta और आपको अल्फा प्लस का थ्री बीटा बराबर का पचास, सबको जोड़ में लिख दिया। ये three beta three beta cancel, beta beta cancel, एक अल्फा दो अल्फा तीन अल्फा चार अल्फा, चार अल्फा सब जोड़ में लिखा हुआ है, बराबर का पचास। तो अल्फा बराबर में पचास बट्टा चार, दो दूनी चार, पच्चीस दूना पचास, मतलब अल्फा का मान यहाँ से निकल चुका है पच्चीस बट्टा का दो। ये अल्फा का मान निकला, किसका, अल्फा का मान। अभी हमें बीटा का मान नहीं निकला है, बीटा के मान के लिए ये दे चुका है। अब देखिए मैं यहाँ पर पुनः प्रश्न से लिख देता हूँ, मतलब अब मैं अब दोबारा प्रश्न पढ़ता हूँ, पुनः प्रश्न से, प्रश्न से देखिए आपको पुनः प्रश्न से कहता है ना तो टेंशन नहीं लेना, यहाँ पर पढ़ लीजिए कि आपको महत्तम लघुत्तम का चार गुना है। देखिए महत्तम बोल रहा है मतलब ये वाला, लघुत्तम बोल रहा है सबसे छोटा वाला, तो महत्तम मतलब अल्फा प्लस अल्फा प्लस थ्री बीटा बोला महत्तम का चार गुना, महत्तम आपको ये चीज लघुत्तम मतलब अल्फा माइनस थ्री बीटा। यहाँ तक आपको दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। अल्फा का मान आपको पता है, ये पच्चीस बट्टा दो सब्स्टिट्यूट करेंगे, फिलहाल गुना कर लेते हैं। ये अल्फा प्लस थ्री बीटा बराबर का ये चार अल्फा माइनस का बारह बीटा, गुना कर दिया चार तिया बारह और ये चार अल्फा, ये अल्फा वाला ना इसको उठा लीजिए, अल्फा माइनस चार अल्फा ये प्लस थ्री बीटा लिखा हुआ है, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं लेना है, तो आप लिख दीजिए इसमें आपको थ्री बीटा और ये उठा के इसको भी लिया तो प्लस बारह बीटा बराबर का जीरो। अब देखते क्या रिजल्ट है, ये अल्फा में से माइनस तीन अल्फा बारह तीन पंद्रह बीटा बराबर में जीरो, अल्फा का मान पच्चीस बट्टा दो, ये क्या करना है पुट कर देना, माइनस तीन पच्चीस बट्टा का दो प्लस पंद्रह बीटा बराबर का शून्य। अब देखिए हमारे पास इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें आपको लघुत्तम कर लेना, लघुत्तम करने का मतलब आपको दो लघुत्तम पंद्रह सॉरी पच्चीस तिया पचहत्तर, यहाँ पच्चीस से गुना हो जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर और प्लस पंद्रह दूनी तीस बीटा, यहाँ तक आपको मुश्किल नहीं होगा। तो आपको यहाँ पर करे क्या, आगे क्या करेंगे हम लोग बताइए यहाँ पे। हाँ आगे आप लोग ऐसा कुछ कर लीजिए इसमें कि जो आपका काम बन जाए। तो क्रॉस गुना करने के सिवा कोई ऑप्शन ही नहीं है, ये इससे गुना करेगा, मतलब माइनस पचहत्तर प्लस का तीस बीटा बराबर का आपको जीरो, तीस बीटा बराबर में ये आ चुका है प्लस का पचहत्तर, मतलब बीटा बराबर आपको आ चुका पचहत्तर बट्टा में तीस, पचहत्तर बट्टा में तीस। अब ये कट जाएगा का पंद्रह दूना तीस, हाँ कट जाना चाहिए, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, हाँ तो बीटा का मान आपको आ चुका है पाँच बट्टा दो। देखिए दोनों मान आ चुका है। अब ये दोनों मान आ गया, आपको टेंशन नहीं है आपको, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा था कि भैया आप संख्या बताइए, क्या बोल रहा था, संख्या बताइए। देखिए ना लगातार संख्या ज्ञात करें है ना, संख्या बताइए, तो आपको संख्या बताना तो एक दो तीन चार, ये चारों संख्या को यहाँ पर बारी बारी से पहले क्या करेंगे लिखेंगे। पहली संख्या, चूंकि संख्या बराबर में आप लिख लीजिए, संख्या क्या लिखेंगे, पहला अल्फा माइनस थ्री बीटा, तो अल्फा की जगह पर आपको मान सब्स्टिट्यूट करना है। अल्फा का मान देखिए, अल्फा का मान अपन निकाल चुके पच्चीस बट्टा में दो, तो यहां से क्या करेंगे अपन पच्चीस बट्टा में दो माइनस तीन, बीटा का मान पांच बट्टा दो डाल दीजिए यहाँ पर। देखिए आप इसका लघुत्तम कर लीजिए, दो इसका लघुत्तम पच्चीस माइनस पंद्रह तिया पैंतालीस, सॉरी पांच तिया पंद्रह, मतलब आपको ये आ चुका है 25 में से 15 गया तो कितना होगा, 25 में से 15 आपको देखिए ना, 5 में से 5 गया तो 0, 2 में से गया तो 1, मतलब 5, सबसे छोटी संख्या वाला 5 आया। चलिए अब दूसरा, दूसरा आपको होगा अल्फा माइनस बीटा, देख लीजिए नहीं याद आया तो देखिए संख्या देखिए अल्फा माइनस बीटा दूसरा में, तीसरा में अल्फा प्लस बीटा, अल्फा का मान ये और बीटा का मान आप निकाल चुके हैं, तो अल्फा का मान पच्चीस बट्टा में दो माइनस बीटा का मान आपको पाँच बट्टा दो, लघुत्तम खेलिएगा तो दो लघुत्तम होगा, ये पच्चीस माइनस का पाँच डालिएगा मतलब आपको बीस बट्टा में दो आ जाएगा। अब देखिए क्या रिजल्ट, अच्छा ये तो कट जाएगा ना दस, फिर हमारे पास अल्फा प्लस बीटा है, इसका ये मतलब हो चुका अल्फा का मान पच्चीस बट्टा दो प्लस बीटा, बीटा के जगह पर आपको मान डालना है, बीटा का मान जो है आपको पाँच बट्टा दो है, दो लघुत्तम करिएगा पच्चीस प्लस का पाँच मतलब आपको तीस बट्टा में दो मतलब आपको पंद्रह। आगे देखिए आपके पास अल्फा प्लस का तीन बीटा मतलब आपको अल्फा का मान पच्चीस बट्टा में दो प्लस बी थ्री, बीटा का मान पाँच बट्टा दो, इसमें क्या रिजल्टेंट आएगा, मतलब आपको दो लघुत्तम तो खेलेंगे ही, ये पच्चीस और पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह मतलब आपको आ चुका है यहाँ पर, यहाँ पर क्या आ जाएगा पच्चीस और पंद्रह, पाँच पाँच जीरो दो एक तीन, जा ये क्या लिखा गया चालीस ना, ये आपको बीस, मतलब देखिए बीस पंद्रह, देखिए क्या आ चुका है, सबसे छोटी वाली संख्या क्या आ चुका है पाँच दस पंद्रह, उसके बाद आपको बीस, पाँच दस पंद्रह बीस, ये आपको आ चुका पाँच दस पाँच दस पंद्रह बीस, ये आपको क्या आ चुकी है संख्या आ चुकी है। देखिए मैं इसके अगला प्रश्न को बता दूं, ये चौदह का दूसरा था, ठीक है, मैं आपको अगला प्रश्न को इसको दिखा देता हूँ। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है थ्री सिक्सटी मतलब तीन सौ साठ रुपये में तीन लड़कों में इस प्रकार बांटे की सर्वाधिक पाने वाला दो सौ रुपये मिले और प्राप्त राशियों का श्रेणी में हो। अच्छा एक चीज है, ये सब श्रेणी में भी होना चाहिए, ठीक है, और तीन सौ साठ रुपए के तीन लड़कों में इस प्रकार बांटना है, क्या करना है, तीन लड़कों में इस प्रकार बांटना है तीन सौ साठ रुपए को, जिसमें आपको सर्वाधिक अधिक आने वाला दो सौ रुपया। क्या ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं? हाँ, आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, इसका सॉल्यूशन बना सकते हैं, मतलब हल आप इसका आसानी से लिख सकते हैं। सबसे पहले ऐसे वाले क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, तो आपको क्या बोला, तीन लड़कों में, मतलब आपको पहला तो मान लेना है, माना कि ये काम तो आपको करना ही पड़ेगा मेरे भाई, मानने वाला। तो माना कि जो तीन लड़का है, क्या है, तीन लड़का, तीन लड़कों कि देखिए माना कि तीन लड़कों में इस प्रकार बांटेगी, माना कि तीन लड़, तीन लड़कों में इस प्रकार बांटे कि तीन सौ साठ रुपया को, तो पहला हमने मान लिया alpha minus three, sorry alpha minus beta नहीं, अल्फा माइनस बीटा मान लेते। देखिए ऐसा क्यों, क्योंकि आपको तीन बोल चुका, हम तो अभी चार लेकर चल लेते, चार वाला भी बताया था ना इसलिए। तो अब देखिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसे अरेंज कर देता हूँ। देखिए अब देखिए मैं आपको यहाँ पर क्या लिख दूंगा, alpha minus beta alpha alpha plus beta. ऐसा वाला आप कभी देख चुके होंगे, आपको याद ना हो लेकिन आपको ये, ये देखे होंगे। आपको देखिए रुपया निकाला, मतलब आपको इतना रुपया हमारे पास है, है तो तीन सौ साठ रुपए का। अब मैं इसमें क्या करूंगा कि प्रश्न से चलूंगा और फिर क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखिए मैंने ये ले लिया, ये आप जानते हैं तीन संख्या के लिए हम लोग ये लेते हैं। फिर अब क्वेश्चन में चलते हैं, तो तीन सौ साठ रुपए में तीन लड़कों में इस प्रकार बांटे जाए कि सर्वाधिक आपको इतना आ जाए, मिले मतलब प्राप्त हो। तो सबसे पहले आपको तीन लड़कों में इस प्रकार बांटना, एक लड़का, दो लड़का, तीन लड़का, तीनों लड़का को क्या करेंगे हम लोग, जोड़ देंगे। देखिए मतलब तीन, ये लड़का नहीं है, सॉरी लड़का नहीं, ये रुपया, ये अल्फा अल्फा प्लस बीटा, और यहाँ पर आपको तीन सौ साठ रुपया दे चुका है, जैसा मैं वैसा ही काम कर रहा हूँ। बीटा बीटा कैंसिल, एक अल्फा दो अल्फा तीन अल्फा बचा बराबर तीन सौ साठ, मतलब आप काट सकते हैं तीन इकाई तीन, तीन दूनी छः, एक सौ बीस रुपया, मतलब अल्फा, अल्फा मतलब आपको ये वाला है एक सौ बीस रुपया आ चुका है। ये तो आपका बड़ी अच्छी बात है। दोबारा हम प्रश्न से पढ़ लेते, फिर प्रश्न पर चलते हैं, मतलब फिर मतलब पुनः प्रश्न पे, पुनः प्रश्न से। अब देखिए, आप फिर प्रश्न पर चलते तो क्वेश्चन क्या कहता है उससे हम पढ़ लेते हैं एक मरतबा। मिले प्राप्त करे राशियां Samantar shreni में हो, क्या बोल दिया आपको, ये Samantar shreni में हो। और यहाँ कहता है सर्वाधिक पाने वाला दो सौ रुपया, सर्वाधिक पाने वाला दो सौ रुपया। इस पर ध्यान दीजिए, सर्वाधिक बोल रहा है मेरे भाई, तो सर्वाधिक का मतलब क्या होता है, सर्वाधिक मतलब देखिए ए में सबसे छोटका, उससे बड़का, और सबसे बड़का कौन है, ये वाला है ना, आप भी जानते हैं बिल्कुल। तो कैसे हमको पता चला, ये तो माइनस में, उससे उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे भी बड़का, क्योंकि अल्फा में भी ये बीटा जुड़ा हुआ है। अब देखिए सर्वाधिक पाने वाला आपको क्वेश्चन कहता है, तो मैं लिखूंगा जो सर्वाधिक हमारे पास है वो क्या है, सर्वाधिक पाने वाला ये रुपया सबसे ज्यादा यही है ना, अल्फा प्लस बीटा कितना के बराबर, देखिए ना दो सौ रुपया के अपन डाल दिया यहाँ पर दो सौ रुपया। अब वो भी बोला सर्वाधिक ही बोला, तो हमारे पास अल्फा का मान 120 प्लस बीटा का मान बराबर का 200, बीटा बराबर में आप कितना लिखेंगे, 200 बट्टा में, ये 200 बट्टा में 120। देखिए बट्टा में कहां से आएगा, ये आपको जोड़ में लिखा हुआ तो ये माइनस में जाएगा ना, ओह तेरी, बीटा बराबर आपको 200 में से 120 गया तो कितना बचा बोलिए, 80 का बचेगा। ये बीटा का मान आपको 80 निकल चुका है। अब देखिए पहले लड़का मतलब तीन लड़का था ना, तीन लड़का, एक दो तीन, तो पहला लड़का, दूसरा लड़का, तीसरा लड़का, हमको क्या बोल रहा है ये, मिले प्राप्त राशियां Samantar shreni में हो, इस प्रकार बांटा जाएगी। तो हम लोग पहले लड़का को कितना देंगे, आप हमें बताइए। जो पहला वाला होगा ना वो alpha plus B alpha minus beta, और दूसरा वाला जो था हमारे पास वो अल्फा, और तीसरा जो था आपको यहाँ पर तीसरा वो था अल्फा माइनस का बीटा। देखिए अल्फा माइनस बीटा, अल्फा का मान 120, बीटा का मान 80, मतलब जीरो, ये 40, 40 आया। एक चीज आओ, आ, ये अल्फा माइनस बीटा था और ये आपको अल्फा प्लस बीटा था, तो ये तो आपको चेंजिंग हो जाएगा। तो आप यहाँ से निकाल लीजिए, मतलब आपको ये 40 अल्फा, यहाँ अल्फा लिखा हुआ है ये चीज़, तो अल्फा का मान कितना 120, अल्फा प्लस बीटा, आ, अल्फा का मान 120 और बीटा का मान कितना निकाले 80, मतलब ये 200। सर्वाधिक तो यही हो गया ना, और सबसे कम ये वाला, उससे ये, तो आपको तीनों लड़के का आपका क्या निकल चुका है, ये निकल चुका है। ये क्वेश्चन नंबर आपका क्या था, 15 था, जो सॉल्व हो चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 से आगे टोटल को हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो के साथ।